Hello everyone, welcome back to TayariOnline. मैं सुधा। आज के इस वीडियो में हम कक्षा नौवीं के हिंदी पाठ्य पुस्तक Kshitij भाग एक का पांचवा अध्याय पढ़ने वाले हैं। और पांचवा अध्याय जो है वह एक सच्ची घटना पर आधारित कहानी है जिसका नाम है nana sahab ki putri devi maina को भस्म कर दिया गया। इस कहानी की लेखिका हैं लेखिका चपला देवी। ये लिखा गया है लेखिका चपला देवी के द्वारा। और बच्चों, आज़ादी के समय जहां पुरुषों ने अपने लेखन से स्वतंत्रता आंदोलन को धार दी थी, वहीं कुछ महिला लेखिकाओं ने भी अपने लेखन से स्वतंत्रता आंदोलन में अपना योगदान दिया। तो चपला देवी भी उन्हीं में से एक हैं। हम सभी जानते हैं कि हमारा देश भारत जो है वह कई वर्षों तक अंग्रेज़ों का गुलाम रहा है। अंग्रेज़ों ने कई वर्षों तक हमारे देश पर अपना शासन किया है। और आज की जो हमारी कहानी है, यह कहानी कब से संबंधित है? तो यह कहानी संबंधित है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से। कब से संबंधित है? अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से। यह विद्रोह क्यों किया गया था? तो बच्चों, यह विद्रोह किया गया था अंग्रेज़ों को भारत से निकालने के लिए, लेकिन यह विद्रोह असफल रहा। और यह कहानी जो आज हम पढ़ने वाले हैं, जो सच्ची घटना पर आधारित है, यह संबंधित है अठारह सौ सत्तावन के स्वतंत्रता आंदोलन से। और बच्चों, अठारह सौ सत्तावन की जो पहली लड़ाई लड़ी गई थी उसके अग्रणी कौन थे? नाना साहब, जिनकी पुत्री थी मैना देवी। और यह जो कहानी है वह मैना देवी के बलिदान की है, जो स्वतंत्रता की उस लड़ाई में सबसे छोटी सिपाही थी। देवी मैना बेहद साहसी, निडर व आत्मविश्वासी बालिका थी। और यह पाठ गद्य खंड के रिपोर्ताज, रिपोर्ताज विद्या में लिखा गया है और यह एक सच्ची घटना है। तो चलिए हम इस कहानी को पढ़ते हैं और इस सच्ची घटना के बारे में जानेंगे कि इसमें क्या-क्या हुआ। सन अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोही नेता धुंधु पंत नाना साहेब कानपुर में असफल होने पर जब भागने लगे तो वे जल्दी में अपनी पुत्री मैना को साथ न ले जा सके। देवी मैना बिठूर में पिता के महल में रहती थी, पर विद्रोह दमन करने के बाद अंग्रेजों ने बड़ी ही क्रूरता से उस निरीह और निरपराध देवी को अग्नि में भस्म कर दिया। तो देखिए, मैंने पहले ही आपको बताया है कि यह किससे संबंधित है, तो अठारह सौ संतावन में जो पहला अंग्रेज़ों के खिलाफ विद्रोह हुआ था उससे संबंधित है, जिसके अग्रणी नेता थे धुंधुपंत नाना साहेब। और जब वह अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में असफल हो गए थे तो उन्होंने अपने महल को छोड़ दिया था और वहाँ से दूर चले गए थे। लेकिन जल्दबाजी में वह अपनी पुत्री मैना को साथ ले जाना भूल गए थे। तो वह उसी बिठूर के महल में रहती थी, जिसके बारे में बताया गया है कि अंग्रेज़ों ने क्या किया, उसे जला दिया है। बहुत ही क्रूरता से। मैना देवी बहुत ही छोटी थी। आगे लेखिका कहती हैं कि उसका रोमांचकारी वर्णन पाषाण हृदय को भी एक बार द्रवीभूत कर देता है। पाषाण हृदय कहने का अर्थ होता है बच्चों पत्थर का हृदय, यानी क्रूर हृदय, जिसमें दया नाम की कोई चीज़ ना हो। तो लेखिका कहती हैं कि मैना देवी की कहानी को सुन करके वह भी क्या हो जाएगा, द्रवीभूत, यानी वह भी करुणा से भर जाएगा, उसका पत्थर दिल भी पिघल जाएगा। कानपुर में भीषण हत्याकांड करने के बाद अंग्रेजों का सैनिक दल बिठूर की ओर गया। कहाँ गया? बिठूर, जो नाना साहब का राजमहल था वहाँ गया। बिठूर में नाना साहब का राजमहल लूट लिया गया, पर उसमें बहुत थोड़ी संपत्ति अंग्रेजों के हाथ लगी। इसके बाद अंग्रेजों ने तोप के गोलों से नाना साहब का महल भस्म कर देने का निश्चय किया। सैनिक दल ने जब वहाँ तोपें लगाईं, उस समय महल के बरामदे में एक अत्यंत सुंदर बालिका आकर खड़ी हो गई। उसे देखकर अंग्रेज सेनापति को बड़ा आश्चर्य हुआ, क्योंकि महल लूटने के समय वह बालिका वहाँ कहीं नहीं दिखाई दी थी। तो वह कौन सी लड़की थी? मैना थी, जो नाना साहब की बेटी थी। और जब बिठूर का महल अंग्रेजों ने लूट लिया, तब सोचा कि चलो इसे भस्म कर देना चाहिए, यानी इसे अब तोड़ देना चाहिए। लेकिन तभी कौन निकल के आती है? मैना देवी। और उसे देख करके जो अंग्रेज का सेनापति होता है उसे आश्चर्य होता है कि जब हम महल लूट रहे थे तब तो यह बच्ची हमें कहीं नहीं दिखी, यह अचानक कहाँ से आ गई। देखते हैं आगे, आगे क्या लिखा है लेखिका ने। लेखिका बताती हैं, उस बालिका ने बरामदे में खड़ी होकर अंग्रेज सेनापति को गोले बरसाने से मना किया। उसका करुणापूर्ण मुख और अल्पवयस देखकर सेनापति को भी उस पर कुछ दया आई।
सेनापति ने उससे पूछा कि क्या चाहती है? बालिका ने शुद्ध अंग्रेजी भाषा में उत्तर दिया, क्या आप कृपा कर इस महल की रक्षा करेंगे? अब देखिए, नाना साहब की बेटी थी, बहुत ही पढ़ी लिखी और समझदार बच्ची थी। तो उसने अंग्रेज़ों से क्या कहा कि कृपया आप इस महल की रक्षा करें, इसे ध्वस्त ना करें, इसे बचा लें। अब सेनापति को उस पर दया आ गई, एक छोटी सी बच्ची इतनी बड़ी बात कह रही है। अब देखिए, सेनापति कहते हैं, क्यों, तुम्हारा इसमें क्या उद्देश्य है? बालिका कहती है, आप ही बताइए कि यह मकान गिराने से आपका क्या उद्देश्य है? सेनापति कहते हैं, यह मकान विद्रोहियों के नेता नाना साहब का वास स्थान था, सरकार ने इसे विध्वंस कर देने की आज्ञा दी है। अब बालिका और सेनापति में बातें होती हैं, तो सेनापति कहता है कि हमें तो आज्ञा दी गई है कि हमें इसका विध्वंस करना है, यानी इस महल को ख़त्म कर देना है। अब देखिए, इस पर बालिका कहती है कि आपके विरुद्ध जिन्होंने शस्त्र उठाए थे वे दोषी हैं, पर इस जड़ पदार्थ मकान ने आपका क्या अपराध किया है? मेरा उद्देश्य इतना ही है कि यह स्थान मुझे बहुत प्रिय है, इसी से मैं प्रार्थना करती हूँ कि इस मकान की रक्षा कीजिए। अब वह बालिका क्या कहती है अंग्रेज सेनापति से कि जिन्होंने आपके विरुद्ध विद्रोह किया वो तो भाग गए, वो दोषी हैं। आप इस जड़ पदार्थ यानी कि इस निर्जीव वस्तु मकान को क्यों बर्बाद करना चाहते हैं, क्यों इसका विध्वंस करना चाहते हैं, इसका विनाश करना चाहते हैं? और कहती है कि मेरा उद्देश्य बस इतना ही है कि मुझे इस जो मेरा घर है उससे बहुत लगाव है, तो इसलिए मैं आपसे प्रार्थना करती हूँ कि आप मेरे इस मकान की रक्षा कीजिए। अब देखिए सेनापति उसकी रक्षा कर पाते हैं या नहीं। सेनापति ने दुख प्रकट करते हुए कहा कि कर्तव्य के अनुरोध से मुझे यह मकान गिराना ही होगा। वह कहता है कि मेरे लिए ऑर्डर है कि मुझे इस मकान को गिराना ही होगा। इस पर उस बालिका ने अपना परिचय बताते हुए कहा कि मैं जानती हूँ कि आप जनरल हे हैं। क्या कहती है मैना देवी कि मैं जानती हूँ कि आप कौन हैं, जनरल हे। आपकी प्यारी कन्या मैरी में और मुझमें बहुत प्रेम संबंध था। कई वर्ष पूर्व मैरी मेरे पास बराबर आती थी और मुझे हृदय से चाहती थी। उस समय आप भी हमारे यहाँ आते थे और मुझे अपनी पुत्री के ही समान प्यार करते थे।
मालूम होता है कि आप वे सब बातें भूल गए हैं। मेरी की मृत्यु से मैं बहुत दुखी हुई थी। उसकी एक चिट्ठी मेरे पास अब तक है। अब देखिए, मैना देवी क्या कहती है जनरल हे से कि मैं जानती हूँ कि आप जनरल हे हैं, क्योंकि वह कई बार मैना देवी के घर आए गए हैं। तो कहती है, क्या आपकी पुत्री मेरी और मुझमें बहुत प्रेम संबंध था, यानी हम दोनों बहुत अच्छे मित्र थे और आप बराबर मेरे घर आते थे और आपके लिए मैं भी कैसी हूँ, पुत्री के समान ही हूँ और आप मुझसे पुत्री की तरह ही स्नेह करते थे, तो फिर आप क्यों मेरा घर तोड़ना चाहते हैं? और कहती है कि शायद मुझे ऐसा लगता है कि आप ये सारी बातें भूल गए हैं। मैरी जो जनरल हे की बेटी थी उसकी मृत्यु हो चुकी है और मैना देवी कहती हैं कि मुझे भी इस घटना से बहुत दुख है और उसकी एक जो चिट्ठी है वो अभी भी मेरे पास है। अब इस बात को सुनकर के जनरल हे के मन पर क्या बदलाव आता है यह देखते हैं। लेखिका बताती हैं, यह सुनकर सेनापति के होश उड़ गए। उसे बड़ा आश्चर्य हुआ और फिर उसने उस बालिका को भी पहचाना और कहा, अरे यह तो नाना साहब की कन्या मैना है। अब मैना की बातों को सुनकर के जनरल हे उसे पहचान गए कि यह कौन है, nana sahab ki putri maina. सेनापति हे कुछ क्षण ठहर कर बोले, हाँ मैना, तुम्हें पहचाना कि तुम मेरी पुत्री मेरी की सहचरी हो, यानी उसकी मित्र हो, किंतु मैं जिस सरकार का नौकर हूँ उसकी आज्ञा नहीं टाल सकता, तो भी मैं तुम्हारी रक्षा का प्रयत्न करूँगा। अब जनरल हे उसे आश्वासन देते हैं कि मैं ना, मैं तुम्हें पहचान गया हूँ, मैं पूरी कोशिश करूँगा, सरकार से यह विनती करूँगा कि वह इस घर को ना तोड़े, मैं पूरी कोशिश करूँगा कि तुम्हारी रक्षा कर सकूँ। अब देखिए, अंग्रेज़ों में भी कुछ अंग्रेज़ बहुत ही अच्छे थे जो क्रूर नहीं थे, लेकिन कुछ जो थे वो बहुत ही क्रूर थे, वो भारतीयों के साथ बहुत अत्याचार करते थे। आगे लेखिका बताती हैं, इसी समय प्रधान सेनापति जनरल ऑटरम वहां आ पहुंचे और उन्होंने बिगड़ कर सेनापति हे से कहा, नाना का महल अभी तक तोप से क्यों नहीं उड़ाया गया? सेनापति हे ने विनयपूर्वक कहा, मैं इसी फिक्र में हूँ, किंतु आपसे एक निवेदन है, क्या किसी तरह नाना का महल बच सकता है? अब देखिए, जनरल हे पूरी कोशिश कर रहे हैं कि उस महल को ना तोड़ा जाए, लेकिन वह इसे नहीं बचा पाते। चलिए देखते हैं आगे क्या होता है।
आगे कहती हैं लेखिका कि ऑटरम गवर्नर जनरल की आज्ञा के बिना यह संभव नहीं है। ऑटरम क्या कहते हैं कि हम चाह करके भी इसे नहीं बचा सकते, इसे सिर्फ कौन बचा सकता है तो गवर्नर जनरल। अगर वह यह आज्ञा दे दें कि इस महल को ना तोड़ा जाए तो इसे कोई भी नहीं तोड़ सकता। उसके बाद देखिए, नाना साहब पर अंग्रेज़ों का क्रोध बहुत अधिक है। अब अंग्रेज नाना साहब से बहुत ज़्यादा क्रोधित हैं। नाना साहब के वंश या महल पर दया दिखाना असंभव है। अट्रम कहता है जनरल हे से कि मुझे तो यह असंभव लगता है कि उनके महल या उनका कोई भी वारिस जो है वह जिंदा रह सकता है, क्योंकि गवर्नर जनरल का यह आज्ञा है कि किसी भी चीज़ को ना छोड़ा जाए जो नाना साहब से संबंधित है। अब देखिए सेनापति हे कहते हैं तो लॉर्ड केनिंग जो उस समय गवर्नर जनरल थे को इस विषय का एक तार देना चाहिए। हे क्या कहते हैं कि हमें उन्हें इन सारी घटनाओं से सूचित करना चाहिए। तार देना यानी सूचना उन तक पहुंचाना। ऑटरम कहता है आखिर आप ऐसा क्यों चाहते हैं? अब उसको भी यह बात जाननी है कि वह ऐसा क्यों चाहता है। जनरल हे क्यों नाना साहब के महल को ध्वंस होने से बचाना चाहता है? हम यह महल विध्वंस किए बिना और नाना की लड़की को गिरफ्तार किए बिना नहीं छोड़ सकते। ऑटरम क्या कहता है कि हमारे जो गवर्नर जनरल हैं उन्होंने हमें यह आज्ञा दी है कि नाना साहब से संबंधित किसी भी चीज़ को छोड़ा ना जाए, तो हम इस लड़की को भी गिरफ्तार करेंगे और इस महल का विध्वंस भी करेंगे। अब इस पर सेनापति हे क्या कहते हैं वह देखिए। सेनापति हे मन में दुखी होकर वहाँ से चला गया। ऑटरम की बात को सुनकर के वह दुखी हो गए और फिर वहाँ से चले गए। इसके बाद जनरल ऑटरम ने नाना का महल फिर घेर लिया। फिर अंग्रेजों ने ऑटरम के कहने पर नाना साहब का महल जो है वह चारों तरफ से घेर लिया। महल का फाटक तोड़कर अंग्रेज सिपाही भीतर घुस गए और मैना को खोजने लगे, किंतु आश्चर्य है कि सारे महल का कोना कोना खोज डाला पर मैना का पता नहीं लगा। अब उसमें भी कुछ ऐसे गुप्त जगह होते थे महलों में कि लोग ऐसे छुप जाते थे कि कोई कितना भी ढूंढे वह वहाँ नहीं मिलते थे। तो जितने सैनिक थे सभी ने मैना को ढूंढा महल के कोने कोने में, लेकिन मैना उन्हें कहीं मिली नहीं। अब देखिए, उसी दिन संध्या समय लॉर्ड कैनिंग का एक तार आया जिसका आशय इस प्रकार था। अब लॉर्ड कैनिंग उस तार का जवाब क्या भेजते हैं वह देखिए।
लंदन में मंत्रिमंडल का यह मत है कि नाना का स्मृति चिन्ह तक मिटा दिया जाए। अब देखिए कितना क्रूर है ये लॉर्ड कैनिंग कि वह कहता है कि वह नाना साहब से संबंधित किसी भी चीज़ को रहने नहीं देना चाहता। तो कहता है कि नाना की स्मृति चिन्ह को हमें क्या करना है, मिटा देना है। इसीलिए वहाँ की आज्ञा के विरुद्ध कुछ नहीं हो सकता। अब जॉन, अब जनरल ने ही जो आज्ञा दे दी है उसका तो कोई विद्रोह कर नहीं सकता। तो कहता है कि अब कुछ नहीं हो सकता है। उसी क्षण क्रूर जनरल ऑट्रम की आज्ञा से नाना साहब के सुविशाल राज मंदिर पर तोप के गोले बरसने लगे। घंटे भर में वह महल मिट्टी में मिल गया, यानी नाना साहब का महल जो है वह टूट करके बिखर गया। उस समय लंदन के सुप्रसिद्ध टाइम पत्र में छठे सितंबर को यह एक लेख में लिखा गया, बड़े दुख का विषय है कि भारत सरकार आज तक उस दुर्दांत नाना साहब को नहीं पकड़ सकी, जिस पर समस्त अंग्रेज जाति का भीषण क्रोध है। अब देखिए लंदन में जो सुप्रसिद्ध टाइम पत्रिका थी, यानी उस समय की जो न्यूज़पेपर था टाइम्स, उसमें 6 दिसंबर को यह न्यूज़ छापा गया कि बहुत ही दुख का विषय है, बहुत ही दुख की बात है कि नाना साहब जैसे विद्रोही को अभी तक पकड़ा नहीं जा सका और इस वजह से समस्त अंग्रेज जाति का भीषण क्रोध जो है वह झेलना पड़ रहा है। जब तक हम लोगों के शरीर में रक्त रहेगा तब तक कानपुर में अंग्रेजों के हत्याकांड का बदला लेना हम लोग न भूलेंगे। तो कानपुर में एक भीषण घटना हुई थी जिसमें बहुत सारे अंग्रेज जो हैं वह मारे गए थे। उस पत्रिका में यह लिखा गया कि जब तक लोगों के शरीर में रक्त रहेगा, खून रहेगा, तब तक वह कानपुर में जो अंग्रेजों के साथ हत्याकांड हुई थी उसका बदला लेना नहीं भूलेंगे। अब फिर उस दिन क्या हुआ वह देखिए। उस दिन पार्लियामेंट की हाउस ऑफ लॉर्ड्स सभा में सर थॉमस हे की एक रिपोर्ट पर बड़ी हँसी हुई, जिसमें सर हे ने नाना की कन्या पर दया दिखाने की बात लिखी थी। उन्होंने क्या कहा था कि नाना की इस कन्या को बख्श दिया जाए क्योंकि बच्चों का क्या दोष होता है। अब देखिए, हे के लिए निश्चय ही यह कलंक की बात है। जिस नाना ने अंग्रेज नर नारियों का संहार किया उसकी कन्या के लिए क्षमा। अपना सारा जीवन युद्ध में बिताकर अंत में वृद्धावस्था में सर थॉमस हे एक मामूली महाराष्ट्री बालिका के सौंदर्य पर मोहित होकर अपना कर्तव्य ही भूल गए। अब देखिए पत्रिका में क्या-क्या बातें छपी। अब जनरल हे पर लोग जो हैं वह इस प्रकार का आरोप लगाने लगे कि वह इसलिए चाहते हैं मैना देवी को बचाना क्योंकि वह उस पर मोहित हो गए हैं, लेकिन ऐसी कोई बात तो थी नहीं। मैना देवी उनकी बेटी की जैसी थी, इसीलिए जनरल हे उन्हें बचाना चाहते थे। लेखिका बताती हैं कि उस टाइम्स में और भी बातें लिखी गईं जिसमें कहा गया कि हमारे मत से नाना के पुत्र, कन्या तथा अन्य कोई भी संबंधी जहाँ कहीं मिले मार डाला जाए। नाना की जिस कन्या से हे का प्रेमालाप हुआ है उसको उन्हीं के सामने फांसी पर लटका देना चाहिए। तो देखिए, इस प्रकार की क्रूर बातें जो हैं वह लंदन के सुप्रसिद्ध पत्रिका टाइम्स में लिखी गई थी। सन अठारह सौ सत्तावन के सितंबर मास में अर्धरात्रि के समय चांदनी में एक बालिका स्वच्छ उज्जवल वस्त्र पहने हुए नाना साहब के भग्नावशिष्ट प्रसाद के ढेर पर बैठी रो रही थी। यानी वह जो महल था जिसका विध्वंस अंग्रेजों ने कर दिया था, उस पर बैठी कौन रो रही थी? मैना देवी। पास ही जनरल ऑटरम की सेना भी ठहरी थी। कुछ सैनिक रात्रि के समय रोने की आवाज़ सुनकर वहां गए। बालिका केवल रो रही थी, सैनिकों के प्रश्न का कोई उत्तर नहीं देती। अब सैनिक आए, उन्होंने पूछा, लेकिन वह कुछ बोल ही नहीं रही थी, सिर्फ रोए जा रही थी। इसके बाद कराल रूपधारी जनरल ऑटरम भी वहां पहुंच गया। वह उसे तुरंत पहचान कर बोला, ओहो, यह नाना की लड़की मैना है। पर वह बालिका किसी ओर न देखती थी और न अपने चारों ओर सैनिकों को देखकर जरा भी डरी। जनरल ऑटरम ने आगे बढ़कर कहा, अंग्रेज सरकार की आज्ञा से मैंने तुम्हें गिरफ्तार किया। अब वह उस छोटी सी बच्ची को भी गिरफ्तार कर लेता है। बताइए उस समय की स्थिति कितनी बुरी रही होगी। यह निरंकुश अंग्रेज हमारे देश के लोगों पर कितना अत्याचार कर रहे होंगे। जो एक छोटी सी बच्ची को नहीं छोड़ सकते वह और क्या कर सकते हैं। आगे लेखिका कहती हैं कि मैना उसके मुंह की ओर देखकर आर्त स्वर में बोली, बहुत दुखी होकर के उससे बोली, मुझे कुछ समय दीजिए जिसमें आज मैं यहाँ जी भर कर रो सकूं। वह थोड़ा सा समय मांगती है जनरल ऑटरम से कि आप मुझे थोड़ा सा समय दीजिए क्योंकि मैं जी खोल कर रोना चाहती हूँ। अब देखिए ऑटरम उसे समय देता है या नहीं देता है। पर पाषाण हृदय वाले जनरल ने उसकी अंतिम इच्छा भी पूरी न होने दी। पाषाण हृदय यानी पत्थर का हृदय। तो यहाँ लेखिका कहती हैं कि जनरल ऑटरम ने उसकी यह अंतिम इच्छा भी पूरी न होने दी, उसे उस जगह पर रोने भी नहीं दिया।
उसी समय मैना के हाथ में हथकड़ी पड़ी और वह कानपुर के किले में लाकर कैद कर दी गई। उस समय महाराष्ट्रीय इतिहासवेत्ता महादेव चिटनविस के बाखर पत्र में छपा था। क्या छापा गया था वह देखिए। कल कानपुर के किले में एक भीषण हत्याकांड हो गया। नाना साहब की एकमात्र कन्या मैना धधकती हुई आग में जलकर भस्म हो गई या भस्म कर दी गई। भीषण अग्नि में शांत और सरल मूर्ति उस अनुपमा बालिका को जलती देख सबने उसे देवी समझकर प्रणाम किया। जनरल ऑट्रम ने मैना को कानपुर के किले में बंद कर दिया, लेकिन महाराष्ट्र के जो एक पत्रकार थे चिटनविस, उन्होंने बाखर पत्र में छापा कि मैना क्या हो गई, अपने किले के साथ ही भस्म हो गई, उसे भी जला दिया गया। और उस महान बालिका के बलिदान को देख करके वहाँ के लोगों ने उसे देवी समझ करके उसको पूजा प्रणाम किया। तो यह थी एक कहानी जो सच्ची घटना पर आधारित थी। यह कहानी आपको कैसी लगी कमेंट करके बताना बिल्कुल ना भूलें। कहानी पसंद आया हो बच्चों तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर करें। मिलते हैं आपसे इसी अध्याय के प्रश्न अभ्यास के साथ। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।